Hello Investographers, welcome to Investographer YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम ऐसे तीन स्टॉक देखने वाले हैं जो कि आपके लॉन्ग टर्म portfolio का हिस्सा होने ही चाहिए। तीनों भी स्टॉक फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग है और तीनों ही सेक्टर में हमें आने वाले फ्यूचर में ग्रोथ देखने को मिल सकती है। पर स्टॉक की तरफ चलने से पहले एक बार हम nifty पर व्यू ले लेते हैं। अगर nifty को देखें तो एक बड़ी कैंडल बना के nifty ने 17,600 की लेवल का Breakout दे दिया, पर उसके पहले की चार अगर हम कैंडल देखें तो उसमें क्लियरली दिख रहा है कि nifty में बाइंग पार्टिसिपेशन काफ़ी कम है, पर जो Breakout वाली कैंडल बनी है वो काफ़ी स्ट्रांग बनी है। तो इससे हम ये मान सकते हैं कि आने वाले दिनों में nifty में बाइंग पार्टिसिपेशन बढ़ सकता है। पर अगर आने वाले दिनों में भी बाइंग पार्टिसिपेशन nifty में नहीं बनता है और जिस तरह की कैंडल्स यहाँ पे बनने लगी थी, छोटी-छोटी कैंडल्स, वैसे ही कैंडल्स अगर nifty में बनना शुरू होती है तो वैसे में काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि ये जो ट्रेंड लाइन चलती आ रही है, इस ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस जो है nifty ले सकता है। तो इसीलिए आपको कल से इस वीक में जो कैंडल्स बनेगी उन पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना है, क्या उनमें आपको बाइंग पार्टिसिपेशन दिख रहा है या नहीं, इस पर जो है आपको काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना है। क्योंकि अगर बाइंग पार्टिसिपेशन नहीं दिखता है तो काफ़ी ज़्यादा चांस है कि हम 18,100 की लेवल से रिजेक्शन ले और वापस जो है नीचे आना शुरू करें। और इस बार जब नीचे आएंगे तो पिछली बार जो लो बनाया था हमने, अ, 15,660 का, उसके भी नीचे जाने के चांसेस जो nifty में बनते हैं। इसलिए काफ़ी कॉशियस होके जो है आपको इस बार इन्वेस्टिंग या trading करनी है और nifty पर जो है रेगुलरली ट्रैक रखना है। अब आ जाते हैं सीधा स्टॉक की तरफ, पर उससे पहले इस वीडियो को अगर आपको पसंद आ रहा है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए। लाइक का टारगेट जो रखते हैं वो रखते हैं 500 लाइक का, और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपके लॉन्ग टर्म portfolio में कितने स्टॉक है। इसमें से सबसे पहला जो स्टॉक है वो है रिलैक्सो फुटवेयर। रिलैक्सो को अगर देखें तो रिलैक्सो फुटवेयर इंडस्ट्री से आता है और फुटवेयर इंडस्ट्री का largest, one of the largest, uh, market हो, uh, share hold करने वाला स्टॉक जो है ये है। ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से तकरीबन 30% तक करेक्ट हो चुका था और उसके बाद वी शेप रिकवरी देने के लिए अब जो है ट्राई कर रहा है। अगर हम देखें तो यहाँ पे रिलैक्सो ने काफ़ी बढ़िया रिकवरी देना स्टार्ट कर रख दिया है। तो वैसे में आप जो है यहाँ पे 20% तक रिलैक्सो में पोजीशंस बना सकते हैं। इसके बाद जब रिलैक्सो 1100 के ऊपर निकले तो वैसे में हम इस पोजीशंस को बढ़ाकर 30 टू 35% और जब ये स्टॉक 1130 के ऊपर निकले तो वैसे में जो है फिर इसमें पोजीशन हम 50% तक आगे लेकर जा सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप पोजीशंस बनानी है, एक साथ पूरे पैसे नहीं डालने हैं, क्योंकि nifty में किस तरह के मूवमेंट्स आएंगे इसका सीधा असर जो है इन stocks पे भी होगा। तो वैसे में ये ना हो जाए कि आप पूरा पैसा डाल के बैठ जाओ और फिर अगर स्टॉक नीचे आता है तो आपको पूरे कैपिटल पे लॉस हो। इसलिए केयरफुल होकर थोड़ा सा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो का ध्यान रखकर जो है हमें इस बार trading या इन्वेस्टिंग करनी है। दूसरा जो स्टॉक इस लिस्ट में आता है वो है H D F C life. H D F C life को अगर आप देखें तो एच डी एफ सी लाइफ जो है, H D F C life जो है पहले काफ़ी दिनों से गिर रहा था और H D F C life अपने ऑल टाइम हाई से 30 टू 35% तक जो है करेक्ट होता हुआ हमें दिखा। इसके बाद H D F C life में काफ़ी दो बढ़िया चार्ट पैटर्न हमें देखने को मिले, जो कि है लो हायर लो। अगर हम देखें तो H D F C life ने यहाँ पे एक लो बनाया था, इसके बाद इसके ऊपर एक लो बनाया और इसको कंटिन्यू करते हुए उसके ऊपर एक लो बनाया। तो दो हायर लो जो है H D F C life ने बना रखे हैं और उसके बाद 20 डे मूविंग एवरेज जो कि एक मेजर रेजिस्टेंस की तरह H D F C life में काम कर रहा था, उसको भी H D F C life ने तोड़ दिया है। तो इस लेवल पे आप H D F C life में 30% तक जो है बाइंग कंप्लीट कर सकते हैं और नेक्स्ट बाइंग जो रहेगी H D F C life में वो जो है आपको करनी है जब H D F C life अपने इस रेजिस्टेंस जोन के ऊपर निकले, जो कि है 556 का। 556 के ऊपर निकलता है और 50 डे मूविंग एवरेज को भी तोड़ देता है, तो वैसे में हम इसमें पोजीशंस 50 टू 70% तक जो है बढ़ा सकते हैं। ये भी स्टॉक फंडामेंटली काफ़ी अच्छा है। सेक्टर को अगर हम देखें तो सेक्टर में फ्यूचर में ग्रोथ आने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है, तो ये भी स्टॉक आपके लॉन्ग टर्म portfolio का हिस्सा होना ही चाहिए। और तीसरा स्टॉक, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टॉक होने वाला है जिसका नाम है रेडिको। तो रेडिको को अगर हम देखें तो रेडिको में भी जो है काफ़ी बढ़िया चार्ट पैटर्न हमें बनता हुआ दिखाई दे रहा है। हालांकि रेडिको ने पूरी तरह से अपना रिवर्सल नहीं बनाया है, पर इसमें रिवर्सल बनने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस है। अगर हम रेडिको में देखें तो इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर जो है आपको रेडिको में बनता हुआ दिखाई दे सकता है। तो वैसे में जैसे ही रेडिको 930 के ऊपर निकलता है, इसमें आपको बाइंग शुरू कर देनी है। 930 के ऊपर जैसे ही निकले, यहाँ पे हमको 20% बाइंग रेडिको में करनी है। उसके बाद जब रेडिको निकले 972 के ऊपर, इसमें 50% तक आपको बाइंग बढ़ानी है। और जब रेडिको निकले 999 के ऊपर, तब जो है हमें इसमें 100% बाइंग के लिए जो है हम देख सकते हैं। तो ये तीन स्टॉक है जो फंडामेंटली काफ़ी स्ट्रांग है और आप इन स्टॉक्स में जो है लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट कर सकते हो। साथ ही साथ मैं एक और चीज़ आप सबको बता दूं कि ऐसे ही स्टॉक जो अच्छे स्टॉक है, अगर उनको आप ट्रैक करना चाहते हो तो आप बिग बुल क्लब को ज्वाइन कर सकते हो। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ ही साथ कमेंट में सबसे पहली जो पिन की हुई लिंक है वो बिग बुल क्लब की है। उस लिंक के थ्रू आप बिग बुल क्लब को ज्वाइन कर सकते हो और मार्केट में जो भी हलचल चल रही है, जो भी अच्छे स्टॉक अच्छे चार्ट पैटर्न्स बना रहे हैं, उन पे ट्रैक जो है इजीली बिग बुल क्लब के थ्रू जो है आप कर सकते हो। तो अगर आपने अभी तक बिग बुल क्लब को ज्वाइन नहीं किया है तो मैं कहना चाहूंगा कि जल्दी से बिग बुल क्लब को ज्वाइन कीजिए। साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट सेक्शन में अपने लॉन्ग टर्म portfolio में कितने स्टॉक है ये बताना ना भूलिए। मैं मिलता हूं ऐसे ही अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।